गाइज यहाँ पे मैं एक लेवल लगा दे रहा हूँ, ठीक है। अगर ये वाली कैंडल इस वाली वीक के अगर ऊपर क्लोज होती है तो इसके बाद भी मैं जो है अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लूँगा। और यहाँ पे देखो अभी इस कैंडल को एक्सपायर होने में मात्र 18 सेकेंड बचे हुए हैं। अगर ये वाली कैंडल इसके ऊपर क्लोज देती है तो इसके बाद का भी जो कैंडल होगा अपवर्ड एक्शन के लिए जाऊँगा, यानी ग्रीन कैंडल के लिए जाऊँगा वन मिनट के लिए। सो यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे इसके बाद एक कैंडल क्लोज हो जाए। सो यहाँ पे three two one and go. देखो हमने यहाँ पे अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लगा दिया है। जस्ट मैंने आपको यहाँ पे एक लेवल लगाया और लेवल किस तरीके से वर्क करता है वो भी आप इस वीडियो में देखोगे, कब वर्क नहीं करता है वो भी आप इस वीडियो में देखोगे। तो सब कुछ इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं।
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again. Love.
तो गाइज अभी देख सकते हो कि इस कैंडल को एक्सपायर होने में मात्र 18 सेकेंड बाकी है, ठीक है। अब देख लेते हैं कि इसका रिजल्ट क्या निकल के आता है। गाइज मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे मैंने एक जो लेवल ड्रॉ किया, इस लेवल पे मैं ट्रेड क्यों किया, ठीक है, ये सब कुछ हम बताएंगे। पहले इस वाले ट्रेड का रिजल्ट देख लेते हैं एंड इसके बाद गाइज जो देख लेते हैं, इसके बाद की जो ट्रेड होगी अपवर्ड एक्शन की होगी, ठीक है। देखो इसके बाद की जो अपवर्ड एक्शन का ट्रेड मैंने फिर से क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे एक और लेवल था, ठीक है। इसके हाई को इसने ब्रेक करके एक न्यू हाई देख सकते हो कि यहाँ पे ये वाली बनाई है, ठीक है। तो मैंने फिर से यहाँ पे देखा और इसके ऊपर इन्होंने क्लोज दिया ये वाली कैंडल, तो हम क्या किए कि इसके बाद भी मैंने अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लगाया। ओके, तो गाइज मैं आप लोग से एक बात बोलना चाहूँगा कि मेरा एक और टेलीग्राम चैनल है जिसको अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में उस टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है। और मैं आप लोग को डेली वहाँ पे श्योर शॉट सिग्नल देता हूँ, ऐसे ही आप वहाँ पे जाकर अच्छी खासी विनिंग कर सकते हो। एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। देखिए ये मेरा फिर से यहाँ पे ट्रेड है और मैं आपको हर एक कैंडल पे एनालिसिस करके बताऊंगा कि कब आपको ट्रेड करने भी चाहिए और कब नहीं करने चाहिए। ओके, देखो गाइज इसके बाद हम लोग यहाँ पे जो ट्रेड करेंगे ना, शायद से मुझे लग रहा है कि डाउनवर्ड एक्शन का ट्रेड लेना पड़ेगा, because इसके बाद वाली जो कैंडल है अगर इसके हाई को ब्रेक नहीं करती है तो ठीक है। और इसके बाद थोड़ा सा जूम आउट करके देख लेता हूँ। देखो यहाँ पे देखो गाइज मैं आपको यहाँ पे एक सेकंड मोबाइल से देखो ये वाली ट्रेड भी हो गई। देखो गाइज यहाँ पे एक मतलब रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो अभी मार्केट को ऊपर ही जाना है। ओके, यहाँ पे मैं एक और ट्रेड लगाऊंगा अपवर्ड एक्शन का। ओके चलो हमने यहाँ पे एक और मार्जिन पे ट्रेड लगाया था, ठीक है, थोड़ा सा मिस हो गया। तो अब देखो ये इसका समझा देता हूँ। देखो यहाँ पे इस वाली कैंडल का, देखो यहाँ पे इस वाली कैंडल का हाई था तो इसने इसको ब्रेक करके यहाँ पे ओपनिंग दिया है, ठीक है। अगर ये वाली कैंडल यहाँ पे मान लो कि रेड बन जाती है, डोजी बन जाती है, फिर रेड बन जाती है, तो एक स्टेप हम लोग को मार्टिंगल पे जाना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ पे ये वाली ट्रेड का जो टाइम है मात्र सत्ताईस सेकंड छब्बीस सेकंड बाकी है और अभी तक तो पॉजिटिव चल रहा है। ओके, देख लेते हैं कि इसका रिजल्ट क्या निकल के आता है। और देखो गाइज लेवल काफ़ी हद तक वर्क करता है, अगर आप अच्छे से ड्रॉ करना सीख जाओगे तो बहुत अच्छा वर्क भी करता है, ठीक है। सो यहाँ पे देखते हैं, हो सकता है कि डोजी कैंडल ना बन जाए। अगर डोजी बनता है तो मैंने आपको बोला है कि आ, आपको अपवर्ड एक्शन में एक स्टेप आपको मार्टिंगल जाना है, ओके। सो यहाँ पे चलो थ्री टू वन, और यहाँ पे देख सकते हो कि ये वाली कैंडल विन हो गई। देख सकते हैं कि ये वाली कैंडल भी विन हुई। लगातार मैंने आपको तीन ट्रेड विन करके दिखाया बैक टू बैक। अब गाइज मैं आप लोगों को यहाँ पे इसके बाद की जो कैंडल बन रही है इसका हम आपको बता रहे हैं कि इसके बाद यहाँ पे जो कैंडल है किस तरीके से बनेगी, ओके। तो गाइज यहाँ पे एक सेकेंड देखो, अब इस कैंडल में ना मतलब काफ़ी वॉल्यूम कम आ रहा है, ठीक है। देख सकते हो कि बहुत छोटी छोटी कैंडल बन रही है। तभी भी यहाँ पे देखो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एक देखो लेवल है, ठीक है, रेजिस्टेंस है, यहाँ तक मार्केट जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके बीच में क्या हुआ कि आपको एक दो डोजी कैंडल या फिर रेड कैंडल भी दिख सकती है। तो डेट्स why इसके बाद का जो कैंडल है अगर देख लेते हैं, अगर ये वाली आ, इस इसके हाई को अगर ब्रेक करके क्लोज देती है तो मैं फिर से अपर डायरेक्शन का ही ट्रेड लूँगा, ठीक है। और यहाँ पे एक सेकेंड देख लेते हैं, लेकिन कैंडल में बहुत मतलब कम प्रेशर है, देख सकते हो बहुत छोटा छोटा कैंडल बन रही है, ओके। तो डोजी इन्फॉर्म हो गई, तो मैंने फिर से देखो अपर डायरेक्शन का ट्रेड लिया क्योंकि डोजी बन गया, ठीक है। तो मार्केट यहाँ पे अपर डायरेक्शन में जाना चाहता है और देख लेते हैं कि इसका रिजल्ट क्या होता है। देख सकते हो कि मैंने फिर से यहाँ पे देखो गाइज एक स्टेप आपकी अगर लॉस हो जाए बाई चांस तो आपको एक स्टेप मार्टिंगल जाना पड़ेगा, मैं बार बार इस बात को बोल दे रहा हूँ, ठीक है। और गाइज थोड़ा सा मोबाइल से ट्रेडिंग करने में रिस्क होता है because यहाँ पे अच्छे से हम लोग लेवल को ड्रॉ नहीं कर पाते हैं। डेट्स भाई कोई बात नहीं है, आप लोग मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए और वहाँ पे श्योर सेट मैं आप लोग को देता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि बैक टू बैक मैं आपको हर एक एक कैंडल पे प्रेडिक्शन करके बता रहा हूँ और उसका रीज़न भी बता रहा हूँ कि मैं यहाँ पे ट्रेड किस तरीके से कर रहा हूँ और अच्छा वर्क भी कर रहा है भाई, रिजल्ट भी उसका आप देख रहे हो अपनी आंखों के सामने कि बैक टू बैक जो है प्रॉफिट में जा रही है, ठीक है। देखो ये वाली भी ट्रेड शायद से प्रॉफिट में ही जाएगी क्योंकि अभी तो बहुत पॉजिटिव चल रहा है और मैंने एक लेवल आपको ड्रॉ किया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो इस वाले लेवल तक इस मार्केट को जाना ही है, ओके। अब गाइज यहाँ पे देखो अगर इस रेड वाली लाइन जो रेड वाली डोजी बनी है इसको अगर ब्रेक किया होगा, एक सेकंड गाइज मोबाइल से थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेवल फाइंड आउट नहीं होता। देखो गाइज यहाँ पे ब्रेक नहीं किया, ठीक है, तो ये वाली कैंडल रेड बनेगी। क्यों? क्यों? क्योंकि गाइज यहाँ पे देखो एक सेकंड में कैसे दिखाऊं यार, मोबाइल का स्क्रीन छोटा होता है ना, ओके कोई बात नहीं। देखो मैं आपको यार, हाँ देखो यहाँ पे देखो ये वाली कैंडल की वीक थी, इसको इसने ब्रेक नहीं किया, देख सकते हो ये वाली जो ग्रीन कैंडल बनी है इस वाली को ब्रेक नहीं किया, ठीक है। आपको यहाँ पे देखो, यहाँ पे फोकस करो, इस चीज़ पे देखो, इसको ब्रेक नहीं किया हुआ है, ठीक है। एकदम इसके जो वीक थी ना इसके हाई की, उस पर जाकर स्टॉप हुआ, मतलब ये वाली कैंडल क्लोज दी, तो इस वाली कैंडल को शायद से रेड ही बनना है, ठीक है। Because यहाँ पे देख लेते हैं एक स्टेप देखो आपको मार्टिंगल जाना पड़ सकता है इसके ऊपर भी, क्योंकि हंड्रेड परसेंट भाई कुछ भी नहीं हो सकता होता है, ठीक है। तो देख लेते हैं कि इस वाले रेड कैंडल का हमारा प्रेडिक्शन है और अभी काफ़ी क्लोज चल रहा है। ग्रीन में अगर क्लोज होगा तो फिर भी समझो कि यहाँ पे मतलब डोजी की टाइप बनेगा, ओके।
अब जो गाइड है इसके बाद हम यहाँ पे एक और अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लेंगे, because यहाँ पे देख सकते हो कि इसके एक सेकेंड गाइज, इसके हाई को इसने ब्रेक किया हुआ है, देख सकते हो यहाँ पे इसका हाई है, इसके नेक्स्ट इसके पहले वाली कैंडल का प्रीव्यू कैंडल को इसके ने ब्रेक करके क्लोज दिया है। तो ये वाली कैंडल है, ये भी यहाँ पे ग्रीन में ही क्लोज होगी। ओके गाइज एक बार हम इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, क्योंकि मतलब पता ना क्या हो गया कि इतना छोटा छोटा कैंडल दिखने लगा अचानक से। ओके गाइज तो अब यहाँ पे देखो, अब आपको लेबल यहाँ पे दिख रहा होगा, मैंने रिफ्रेश किया तो। ओके अब देखो गाइज यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे देखो एक लेवल है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक। अगर ये वाली कैंडल अगर यहाँ पे लॉस करा देती है, मान लो कि हमने यहाँ पे ग्रीन के लिए लगाया है, तो इसके बाद हम लोग दो इसके डबल अमाउंट की और ग्रीन के लिए जा सकते हैं, ठीक है। वन टू, चलो हमने यहाँ पे दो ग्रीन के लिए एक ट्रेड लगाया हुआ है, यानी कि अपवर्ड एक्शन का। क्यों? क्योंकि देखो ऊपर आपको एक लेवल दिख रहा है, ठीक है, वहाँ से मार्केट को रिवर्स होने की चांस है, तो यहाँ पे अभी ग्रीन बनेगा। ओके और देखते चलो कि क्या मतलब रिजल्ट यहाँ पे निकल रहा है। सिर्फ एक लेवल को मैं बता रहा हूँ, जस्ट एक लेवल को मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, और मैं आपको हर कैंडल पे ट्रेड करके भी दिखा रहा हूँ वन मिनट का भाई। तो अच्छा वर्क करता है, ठीक है। इससे बहुत सारे लोग इसको जो समझ जाते हैं प्रॉफिट निकाल लेते हैं। इससे तो मतलब बहुत अच्छी खासी अर्निंग हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो एक स्टेप मैंने मार्टिंगल गया है और एक कैंडल जो है मतलब डाउनवर्ड एक्शन में आ रही है। ओके एक सेकेंड मैं इसका रीज़न आपको समझा दे रहा हूँ। देखो गाइस रीज़न इसका सेम यही है कि एक सेकेंड इसके बाद की ये जो कैंडल है ना, देखो ये इसके हाई को ब्रेक नहीं किया हुआ है। यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल बनी है ना, इसको इन हाई को ब्रेक नहीं किया हुआ है और इसके लो को ब्रेक करके यहाँ पे देखो यहाँ पे लो बना, लो एक नया बना है, तो ये वाली कैंडल इसलिए ग्रीन में जा रही है। ओके अब यहाँ पे फिर से एक और कैंडल जो है ना डाउन ही जाएगी, तो मैं यहाँ पे मल्टीपल ट्रेड लगाऊंगा और यहाँ पे मैंने मल्टीपल ट्रेड इसलिए लगाया हुआ है। अब यहाँ पे देखो मैं मल्टीपल ट्रेड इसलिए लगाया क्योंकि इसके देखो यहाँ पे देखो इस वाली कैंडल की आ, लो है, ठीक है, इस लो को इसने ब्रेक करके यहाँ पे क्लोजिंग दिया हुआ है, तो इस वाली कैंडल को भी जो है ना आ, मतलब रेड में ही क्लोज होना है। इसके बाद अगर इस वाली कैंडल रेड में क्लोज नहीं होती है तो मार्केट यहाँ से रिवर्स करेगा और फिर इस वाली लेवल तक जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक देखो लेवल है, यहाँ तक जाएगा, देख लेते हैं, और रेड में क्लोज होने चाहिए I think, लेकिन रिवर्स होना होगा तो यहीं से हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ भी एक लेवल दिख रहा है। यहाँ पे देखो एक सेकेंड गाइज बहुत दिक्कत हो रही है यार यहाँ पे लेवल टोकन, देखो यहाँ भी एक लेवल दिख रही है, तो यहाँ से मार्केट रिवर्स हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखो ऑलरेडी, तो चलो लास्ट के सेकंड बचे हैं दस सेकंड, और ये वाली कैंडल जो है मतलब रेड में आ गई, जैसा मैं प्रेडिक्ट किया था वैसा ही हुआ, क्योंकि यहाँ पे गाइज इसके जो ना लोअर लो, लो बना था उसका एक नया एक और लो बनाया, ठीक है। इसके बाद मैंने ट्रेड किया और यहाँ पे देखो गाइज अब क्या हुआ कि यहाँ पे एक डोजी कैंडल बन गया, ठीक है। देखो इसको ब्रेक नहीं किया हुआ है, तो गाइज यहाँ पे इसकी चांस है ना कि अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लेने के लिए, ठीक है, मतलब एक ग्रीन कैंडल बनने के लिए। तो चलो नीचे मुझे मिला है तो मैं मार्जिन पे ट्रेड लगा दिया ग्रीन के लिए, because यहाँ पे देखो कि इसको ब्रेक नहीं किया हुआ है, ठीक है।
तो यहाँ पे अगर ये वाली कैंडल रेड भी बन जाती है ना, अभी जो कैंडल बन रही है, तो इसके बाद हम लोग यहाँ पे मार्टिंगल पे जाएंगे और ट्रेड हंड्रेड परसेंट विन होगी। सो देख लेते हैं इसके बाद का रिजल्ट क्या होता है। अभी कुछ थर्टी फाइव सेकंड बाकी है इस कैंडल को एक्सपायर होने में, तो देखिए क्या होता है इसका result.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet.
Okay guys, तो यहाँ पे देख सकते हो कि फाइव सेकंड बाकी है, लेकिन ये वाली जो कैंडल है डाउन में आ गई, तो हम यहाँ पे मार्टिंगल के लिए जाएंगे, तीन चार ट्रेड लगाएंगे। ओके, क्योंकि गाइज यहाँ पे देखो इसको ब्रेक नहीं किया था, ये वाली जो कैंडल, जो डोजी कैंडल बनी है ना, इस वाली पिछली वाली वीक को, यानी जो इसकी लोअर लो थी, इसको ब्रेक नहीं किया था, इसके ऊपर ही कैंडल क्लोज हुआ था। तो यहाँ पे आपको एक जो कैंडल है रेड दिखने को मिला, तो ये फेक मतलब यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिला। ओके, तो इसलिए यहाँ पे हमने फिर से यहाँ पे अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लगाया हुआ है और ये वाली ट्रेड को हंड्रेड परसेंट विन होना है, क्योंकि यहाँ पे देखो मार्केट को इस वाली लेवल तक जाना ही है, जो कि आप यहाँ पे इधर देखोगे तो यहाँ पे देखो एक लेवल है, इस वाली ले, लेवल को इसको ब्रेक करना है या फिर वहाँ से सपोर्ट लेकर नीचे आना है। देख सकते हो कि यहाँ तक मार्केट गया नहीं है अभी तक। ओके, तो लास्ट के कैंडल देख सकते हो कि अब मतलब अपनी फेवर में आ गई है और एक ग्रीन में ही क्लोज होगी, जैसा कि मैं आपको पहले बताया था कि एक स्टेप आप वहाँ से मार्टिंगल ले सकते हो। ओके, अब गाइज यहाँ पे इसके बाद की जो प्रेडिक्शन होगी, अब देखो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि यहाँ पे देखो इस वाली कैंडल की ना तो लो बनी है ना ही हाई बना है। ओके, देख सकते हो कि ये जो रेड कैंडल बनी है इसका ना हाई ही बना है ना लो बना है। तो इस वाली जो अभी कैंडल बन रही है इसको हम लोग वेट करेंगे और इसको देखेंगे, अगर इसकी लो को ब्रेक करता है तो डाउनवर्ड एक्शन का ट्रेड लेंगे, अगर इसके हाई को ब्रेक करता है तो अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लेंगे। ओके, दोनों मैंने आपको समझा दिया है। तो देख लेते हैं इसका कैंडल का लास्ट तक एक्सपायरी होने तक वेट करेंगे और इसके बाद यहाँ पे जो है ट्रेड हम लोग करेंगे। अगर इसके हाई वाली वीक को अगर ब्रेक कर देता है ये वाली कैंडल, इसके ऊपर क्लोज होता है, ठीक है, तो अपवर्ड एक्शन का ट्रेड होगा। अगर इसके वीक के नीचे अगर क्लोज होता है तो डाउनवर्ड एक्शन का ट्रेड होगा। पहले मैंने आपको समझा दिया है। ओके, देख लेते हैं यहाँ पे मैं इसका लेवल लगा देता हूँ। I think इसको ब्रेक करेगा ही इसके लेवल को, तो जैसे ब्रेक करेगा हम यहाँ पे अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लगाएंगे। ओके, सो चलिए यहाँ पे आठ सेकेंड मात्र बाकी है, छः सेकेंड। अगर इसके नीचे क्लोज होता है तो भाई यहाँ पे फिर से हमको वेट करना पड़ेगा, because यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं मिलेगा। ओके चलो गाइज यहाँ पे देखो इसको ब्रेक कर दिया है, ठीक है। आप यहाँ पे देखो तो इस इसके वीक को ब्रेक करके क्लोज दिया है। तो रेड से भी मैंने यहाँ पे जो कैंडल अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लिया हुआ है। अगर ये वाली कैंडल अगर रेड में क्लोज होती है तो हम लोग यहाँ पे एक स्टेप जो है अपनी मार्टिंगल पे जाएंगे। अपनी एनालिसिस को भाई आ, मतलब भूलना नहीं है, ठीक है। ऐसा ना हो कि अब यहाँ पे आप डर जाओ एकदम से कि यार ये तो कैंडल जो है रेड बनने लगी, ऐसा नहीं है। अगर एक स्टेप आपकी लॉस हो रही है तो मार्टिंगल पे जाओगे, हंड्रेड टेन टेन परसेंट आपकी विन होनी ही है। तो यहाँ पे देख लेते हैं अभी कुछ अट्ठाईस सेकंड बाकी है। और भाई मोबाइल से बहुत सारी दिक्कत हो रही है यार, बहुत सारे लोगों को मतलब मोबाइल से ट्रेडिंग करनी है, उसके ऊपर सीखना है, तो इसलिए मैंने आपको मोबाइल में बता रहा हूँ, because मेरे मैंने वोटिंग कराया था अपने टेलीग्राम पे, तो वहाँ पे सारे लोग मतलब बोल रहे थे कि मैं मैं मोबाइल से ट्रेडिंग करता हूँ, तो that's why मैंने यहाँ पे मोबाइल का आप लोग को प्रेडिक्शन बताया। ओके, देख लेते हैं इसको क्या होता है। अगर यहाँ पे क्लोज होती है अगर रेड में तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपवर्ड एक्शन का ट्रेड लेंगे। ओके देख लेते हैं गाइज। चलो गाइज यहाँ पे देखो ये वाली ट्रेड हम लोग को विन हुई। अगर यहाँ पे देखो यहाँ पे अगर रेड कैंडल भी बनी है ना तो हम लोग यहाँ पे अपवर्ड एक्शन का ट्रेड आसानी से लेंगे, ठीक है। मान लो अगर किसी का लॉस हुआ होता तो ये वाली ये वाली कैंडल पे अपवर्ड एक्शन का यहाँ पे ट्रेड लेता, आसानी से विन हो जाती। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर एक कैंडल मान लो कि कभी लॉस करा दिया अगर आपकी प्रेडिक्शन के साथ साथ, तो आप एक स्टेप मार्टिंगल पे जा सकते हो। और सेम वैसा हुआ, अगर यहाँ पे किसी ने अगर थोड़ा सा ऊपर ट्रेड लिया होता तो उसका लॉस होता, तो इस वाली कैंडल पे फिर से अपवर्ड एक्शन के डबल अमाउंट के साथ जाता और ये वाली कैंडल हंड्रेड परसेंट विन कराती। जैसा कि अभी देख सकते हो कि ये वाली कैंडल आप देख सकते हो कि ग्रीन ही बन रही है और ग्रीन बनना ही है। गाइज मैंने आपको बहुत यहाँ से मैं बताते आ रहा हूँ, ठीक है, इधर से मैं आप लोग को प्रेडिक्शन करते आ रहा हूँ। मैंने लगातार आप लोग को बहुत सारी कैंडल को, एक एक कैंडल को मैंने एनालिसिस करके बताया और देख सकते हो कि कितना अच्छा वो मैं जैसे कि बताया लेवल किस तरीके से ड्रॉ करते हैं वो वर्क भी करता है, ठीक है। आपको बहुत सारे लोग बहुत चीज़ बताते हैं, लेकिन जो हंड्रेड परसेंट वर्क करता है उसी चीज़ को बताना चाहिए, ठीक है गाइस। यहाँ पे देखो अब फिर क्या हुआ कि ये वाली कैंडल देख सकते हो कि ग्रीन कितने मतलब हाई बनी। अगर यहाँ पे किसी का लॉस भी हो, हुआ होता है इस वाली डोजी कैंडल पे, जो यहाँ पे हैमर कैंडल बना है, जो भी बोलो कैंडल का, गाइस मैं आपको बता दूं कि मैं कैंडल का नाम उतना अच्छा से मैं याद नहीं रख पाता हूँ, इसलिए आप लोग जो भी कैंडल है समझना। लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे वाली कैंडल बनी तो मैंने आपको बताया कि अगर इसका इसमें किसी का लॉस हुआ होता तो यहाँ पे आकर इसको प्रॉफिट बना लेता, ठीक है। तो गाइज बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा तो इसलिए मैं यहाँ से वीडियो को कट करूँगा। और अगर आपको कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट करना, मैं आप लोग को रिप्लाई करूँगा। और आप मेरे टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, मैं लास्ट में बोलता हूँ, एक बार ज्वाइन कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैं किस तरीके से ट्रेडिंग करता हूँ। तो प्लीज़ एक बार ज्वाइन जरूर कीजिएगा। Okay, thank you so much.